नमस्कार, आप देख रहे हैं Technical Griva. सब्सक्राइब करिए Technical Griva YouTube channel और बेल आइकन को भी करिए प्रेस ताकि हमारे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। आजकल कॉल से ज़्यादा चैटिंग का इस्तेमाल लोग करते हैं और अब तो शायद इसकी सबको आदत भी पड़ चुकी है। बस इसी चैटिंग को और भी इंटरेस्टिंग बनाने के लिए emoji का यूज़ किया जाता है। हमारे कीबोर्ड में कई तरह के emoji होते हैं और इसीलिए शायद सबकी मीनिंग जान पाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कुछ ऐसे Hand gesture emoji के बारे में जिसे देखकर थोड़ा सा डाउट होता है कि इसका यूज किस लिए किया जाता है। तो इसमें से सबसे पहली Hand gesture emoji है पल्म्स अप टुगेदर। इस emoji का मतलब होता है हथेलियां एक साथ ऊपर। इस emoji का इस्तेमाल प्रेयर करने के लिए किया जाता है। जब भी आप भगवान के सामने प्रे करते हैं तो ऐसे ही अपने हाथों को एक साथ ऊपर उठाते हैं। तो ये भी बिल्कुल वही है, आप प्रार्थना करने के लिए इस emoji का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद जो दूसरी Hand gesture emoji है उसका नाम है Folded Hands. इसे देखकर तो सबसे पहले ये डाउट होता है कि ये हाई फाइव emoji है या फिर प्रे emoji. तो फिलहाल इसकी मीनिंग है जुड़ा हुआ हाथ। इस emoji का इस्तेमाल तब किया जाता है जब आप किसी के लिए प्रार्थना करते हैं या दुआ करते हैं। इसके साथ ही इस emoji का इस्तेमाल हेलो बोलने के लिए या नमस्ते बोलने के लिए भी किया जाता है। इसका इस्तेमाल आप किसी से रिक्वेस्ट करने के लिए भी कर सकते हैं। उसके बाद अब तीसरी Hand gesture emoji है ओपन hand emoji, मतलब खुले हाथ वाला emoji. इस emoji में दोनों कलाई एक साथ रहती हैं और हाथ बाहर की तरफ झुके होते हैं। इस emoji का इस्तेमाल आप तब कर सकते हैं जब आपको किसी को गले लगाना हो या फिर अगर आप किसी को अपने पास बुलाना चाहते हैं तो इस emoji का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। उसके बाद जो चौथी emoji है उसका नाम है रेज्ड hand emoji, यानी कि उठा हुआ हाथ। ये उठा हुआ हाथ दाहिना हाथ है। इसका इस्तेमाल आप तब कर सकते हैं जब आपको किसी को आशीर्वाद देना हो, यानी कि अगर कोई आपके पास ये emoji सेंड करे तो आप उसके रिप्लाई में ये emoji सेंड कर सकते हैं और इस emoji का यूज़ आप हाई फाइव के लिए भी कर सकते हैं। उसके बाद पांचवी और सबसे लास्ट Hand gesture emoji है raised back of hand emoji, यानी कि उठे हुए हाथ के पीछे का भाग। इस emoji का इस्तेमाल आप तब कर सकते हैं जब आपको किसी के ऊपर गुस्सा आया हो और आप चाहते हैं कि वो कुछ भी ना बोले, तो ऐसे हाथ उठा के आप उसे चुप करा सकते हैं। यानी कि अगर आप किसी की बात से सहमत नहीं हैं लेकिन फिर भी आप उसकी बात नहीं सुनना चाहते तो आप अपने हाथ को उठाकर उसे चुप करा सकते हैं। इसीलिए इस emoji का इस्तेमाल किया जाता है। सो आई होप कि आपको इन emojis का यूज़ समझ में आ गया होगा और इसमें से किस emoji का यूज़ हाई फाइव और किस emoji का यूज़ नमस्ते के लिए किया जाता है ये भी आप समझ ही गए होंगे। सो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।